नमस्ते ताई अली पनवदी जाएला रितु चोटु का तिरा अंधर सो रहा है अच्छा जाएला हिजा पटिल यह सर यह दिमाग चाटने वाले दिमाग आ रही है समाज का बोजा कंदे पे उठाए कुट्टे से भी तेज नाके इसकी तो एक काम कर इसका समाज का बोजा कंद से मैं उतारूं बिच में आके टपकना और बोलना बड़े साबने बुलाया गड़े तुला या सर निक नमस्कार पाटिल जी नमस्ते नमस्ते कैसे हैं आप आज किसकी बैंड बजाने आई हो आप तो जानते ही हैं वागले जी बैंड तो हम जूटकी बजाते हमीशा सच को तो गले लगाते हैं आपने हमें गले कभी नहीं लगाया कहना जिस दिन आखो गले लगा लिया उस दिन हलक से कुछ नीचे उत्रेगा नहीं सांस लेना दुश्वार हो जाएगा क्या मुद्ध की बात करते हैं यह आपकी अरिया में क्या चल रहा है मतलब खुले आम ऐसे ही का मामला है यह बलतकर ही नहीं यह लड़की अपनी मर्जी से दुसरों को खूश करती है यह इसका धंडा है हमारे पास प्रूफ है अच्छा किसमें किये कंप्लेन उसके सोसाइटी के लोगों ने वो भी कमिशनर के ओफिस में जाके कमिशनर के स्ट्रिक्ट वार्निंग इस केस में तुरंट कारवाई की जाए वाग्या बात बताएं आपके इलाके में तो आई दिन इतनी घटनाय होती रहती है इतनी फुर्ती तो आज तक अभी नहीं दिखाया आप लोगों ने यह कमिशनर इतनी दिल्चस्पी क्यों ले रहे हैं इस केसमें आजी बात कर रही है इस केस में दो-दो एमबसी इन वाल्ड और आप कह रहे है कि कमिशनर क्यों दिल्चस्पी ले रहा है मिनिस्टर जोशी क्यों दिल्चस्पी ले रहा है तो यह लड़की मतलब गई किसके साथ थी यह मिनिस्टर के लड़की के साथ और भांजे के साथ कि अइसा गो काय बोलो मी मतलब ऐसा सुनने में आया है सत्या जी मैं आपको पल-पल की खबर देता रहो यह लड़की कहा गई थी किसके साथ सोई थी किसके साथ दारू पी रहे थी बोलाना वो धंदा कर रहे थी हम तो मतलब लड़की का बयान तो आप लोग ले चुके होंगे होश में आने दो पता नहीं कौन-कौन से ड्रक्स लेके बैठी है लेकिन आप बड़े साब बुला रहे को मैं आ रहा हूं सत्या जी होश में आने दो बैयान भी लेंगे हम हरो हालो हां सत्या बोलो हां दधड़ जी मैं आपसे मिलने आ रही हूं जरूरी केस है एक विदेशी लड़की का बलातकार हुआ है मिनिस्टर जोशी के भांजी और बेटे इन्वाल्ड है इसमें इसलिए मैं चारी हूँ कि एक बार मैं आप से मिनिस्टर के लॉंडे इन्वाल्ड है सत्यार तुम्हें काम करो किसी दूसरे वकिल को देख लो प्लीस हलो, डटेजी बेब